नमस्कार, कार्यक्रम जीवन शैली में आप सभी का स्वागत अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ विश्वबंधु पांडे। दर्शकों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा देश उत्सव धर्मी देश है। यहाँ पर अनेक उत्सव मनाए जाते हैं और इन्हीं उत्सवों में से एक महत्वपूर्ण उत्सव है दशहरे का, जिसे विजयदशमी के नाम से जाना जाता है और जो आश्विन मास में मनाया जाता है। आज हम अपने इस कार्यक्रम में एक बेहद खास विषय दशहरा, असत्य पर सत्य की विजय, इस विषय पर बातचीत करेंगे। और इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं। आइए उनका परिचय आपसे कराते हैं। सर्वप्रथम एस.पी. ममगाई जी, जो कि वरिष्ठ रंगकर्मी हैं और कई वर्षों से राम रामलीला के मंचन से जुड़े हुए हैं। हमारे दूसरे खास मेहमान रोशन धस्माना जी, आपका भी स्वागत है, जो रंगकर्मी हैं और विभिन्न क्षेत्रों से यहाँ पर रामलीला के द्वारा इन उत्सवों को कर रहे हैं। सर, आप दोनों ही मेहमानों का हमारे स्टूडियो में स्वागत है। सबसे पहले मैं ममगाई जी आपसे जानना चाहूँगा कि दशहरा का क्या महत्व है और इसे क्यों मनाया जाता है?
देखिए, हिंदुओं के चार त्योहार बहुत प्रसिद्ध हैं, पूरे साल भर में मनाए जाते हैं। रक्षाबंधन, उसके बाद दशहरा, फिर दीपावली और फिर होली।
जी।
दशहरे का महत्व शक्ति पूजा से है।
जी।
शक्ति पूजा हमारे देश में प्राचीन काल से चली आती है। आप देखेंगे बंगाल में दुर्गा पूजा के मंडप बनते हैं और विशाल मंडप बनते हैं, वहाँ इस तरह से पूजा होती है।
जी।
UTTARAKHAND में ये शरद नवरात्र इनको बोलते हैं और शरद नवरात्र का जो अंतिम दिन है वो दशहरा होता है, दसवीं का।
जी।
उस दिन दशहरा, उस दिन जो शस्त्र की पूजा यहाँ पे भी होती है। हमारे योद्धा शस्त्रों को पूजा करते थे, शस्त्रागार पूजा थे। और तो और ना, आपने देखा होगा कि जब भारत में राफेल आया तो राफेल की भी शस्त्र पूजा हुई।
जी।
वहाँ हमारे मंत्री जी गए और उन्होंने शस्त्र पूजा की, राफेल पे अपना जो स्वास्तिक का चिन्ह बना के उनकी पूजा की, तब आया। तो दशहरे का महत्व तो हमारे यहाँ शक्ति की पूजा से है। दशहरे का महत्व तो हमारे यहाँ उससे देवी के पूजन से है।
जी।
और रामायण का जो प्रसंग है, कहते हैं ना कि जब रावण के ऊपर राम ने विजय की तो वो दशहरा ही था जिस दिन रावण को परास्त किया गया।
जी। जी।
तो उस उपलक्ष्य में उसको याद करते हुए दशहरे को प्रतिवर्ष यहाँ पे मनाया जाता है।
जी।
इसके बाद जब राम वापस लौटे वो दीपावली हो गई।
जी।
अयोध्या में जब लो अयोध्या वासियों ने दीपक जलाए, पूरे देश में दीपक जले, पूरे राज्य में दीपक जले।
बिल्कुल।
तो दशहरे का अपना एक महत्व है। शक्ति पूजन, शस्त्र पूजन हमारे उत्तराखंड में आज भी चलता है, शस्त्र पूजन होता है। ये हमारे जो शक्तिपीठ हैं, देवियों के वो हैं, यहाँ पे विशेष रूप से अनुष्ठान होते हैं दशहरे के दिन।
जी। जी। सर, जैसा कि सर ने अभी बताया कि ये जो विजय का दिवस है और यहाँ पर शस्त्र पूजा भी की जाती है दशहरे के पर्व पर, तो क्या सोच क्या है, जन सामान्य की क्या सोच है इस पर्व को मनाने के पीछे, ये आपसे मैं जानना चाहूँगा।
इस पर्व को मनाने की तो सबसे बड़ी आ, मैं जो समझता हूँ कि इसमें जैसे हमने कहा कि सत्य पे आ, असत्य पे सत्य की विजय है।
जी।
तो ये जो भी बनाया गया है, जिस तरह से भी आज के समाज को एक ये दर्पण दिखाता है हमें कि भाई जो भी जैसे राम राम जी के माध्यम से इस पूरे उन्होंने एक भगवान के रूप में उन्होंने वो थे और उन्होंने एक मनुष्य का रूप धारण करके इस पृथ्वी पर जन्म लिया।
जी। जी।
और इस पृथ्वी में जो मनुष्य के जितने भी क्रियाकलाप हैं, जो भी सांसारिक क्रियाकलाप हैं, उनको अपने उस चरित्र के माध्यम से विभिन्न चरित्र इसमें जैसे हमारे रामायण के प्रसंग में आते हैं, कई चरित्र आएंगे इसमें, कहीं पर भ्राता भाई का प्रसंग आएगा, कहीं पर भिलनी का प्रसंग आएगा, कहीं पर आपका केवट का प्रसंग आएगा।
जी।
तो ये जितने भी माध्यम हैं, इन माध्यमों से समाज को एक दिशा देने का कार्य इस जो हमारी रामलीलाएं होती हैं रामायण के माध्यम से और दशहरे के माध्यम से जो हम इन चरित्रों को दिखाते हैं, तो हम एक पूरा वो दर्पण कि समाज क्या है और कैसे होना चाहिए, एक अच्छे समाज की कल्पना के साथ में श्री राम ने एक संदेश दिया है और उसी संदेश को हम आगे बढ़ाना चाहते हैं।
जी। जी, और सोच यही है कि असत्य पर सत्य की विजय हो और सत्य की स्थापना इस इन कार्यक्रमों के माध्यम से और जिस तरह से हमारी पौराणिक चीज़ें भी ये चीज़ें आती रही हैं। सर, मैं जानना चाहूँगा कि जो मैथोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है, पौराणिक कथाएं हैं, तो इनका क्या इसमें संबंध है इस दशहरे से, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे ममगाई सर?
हाँ बिल्कुल, पूरा उन्हीं पे ही डिपेंड है। हमारा जो राम राम का जो विजय है रावण के ऊपर, रावण को दुराचारी माना गया, रावण को बुराई का प्रतीक माना गया, रावण को असत्य का प्रतीक माना गया।
जी।
तो रावण पे जो विजय प्राप्त हुई है वो राम ने विजय प्राप्त की।
जी।
तो पौराणिक आख्यान है तो पूरा का पूरा।
जी।
और इसको मनाने के साथ जो हमारा, जैसे अभी धस्माना जी ने कहा कि राम की लीलाओं का यहाँ पे मंचन होता है इन दशहरों को।
जी।
उत्तराखंड में तो पूरा होता है और उत्तर भारत में भी जगह जगह, चाहे वो बनारस हो, चाहे वो आपका अयोध्या हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे देहरादून हो, और उत्तराखंड का चाहे किसी दूर दराज का कोई गांव हो, वहाँ पे भी राम के चरित्र का मंचन होता है।
जी। जी। जी।
रामा रामलीला, हम लोग यहाँ पे इसको रामलीला बोलते हैं और रामलीला चलती है।
जी।
वो मंचन यही है कि समाज को हम एक दिशा दें कि भाई का भाई के साथ क्या व्यवहार होना चाहिए, पुत्र का पिता के साथ क्या होना चाहिए, पिता पुत्र को कितना वो माने वो होना चाहिए, माताओं का किस तरह, ये हमारा एक सामाजिक संदेश है।
जी। जी।
रामलीला का होना एक सामाजिक संदेश है। और आज़ादी से पहले चूँकि रामलीलाओं में तब मनोरंजन का साधन रामलीला या ड्रामा या नौटंकी यही हुआ करती थी, भीड़ उमड़ती थी और उस भीड़ में देश को स्वतंत्र करने का संदेश भी
जी। जी।
जाता था बीच बीच में। जैसे आप आप हैं, आप बोल रहे हैं, एंकरिंग कर रहे हैं, उसी तरह से रामलीला के भी एंकरिंग होते हैं, वो भी इन संदेशों को देते हैं, तो बहुत बड़े लोगों तक वो संदेश पहुंचता था।
जी बिल्कुल।
तो रामलीलाओं का अपनी जगह एक बड़ा भारी महत्व रहा है, शुरू से महत्व रहा है।
जी।
फिर जैसे कि अभी बता रहे थे कि हमें प्रत्येक व्यक्ति का, प्रत्येक व्यक्ति के साथ कैसा चरित्र होना चाहिए, किस तरह सा व्यवहार होना चाहिए।
जी बिल्कुल।
राम को लीजिए, राम राम के ऊपर एक आक्षेप सिर्फ लोग लगाते हैं कि उन्होंने बाली को छुप के मारा, लेकिन छुप के नहीं मारा।
जी। जी।
यह है कि लड़ाई हो रही थी और लड़ाई होने के बाद उन्होंने बाली को इसलिए कि भाई फिर भी बाली पूछता है उनसे, जब तीर लगती है तो बाली पूछता है, धर्म हेतु अवतरे गोसाई, मारे मोही व्याधि की नाई, मैं बैरी सुग्रीव प्यारा, कारण कवन नाथ मोहि मारा, मैं बैरी।
जी। बहुत सुंदर।
तो राम उसमें जवाब देते हैं, क्या उत्तर देते हैं राम?
बहुत सुंदर।
राम आ, राम सीधे ही ये उत्तर देते हैं उसमें कि भाई तुमने जो है अपने अनुज वधू के साथ में जो भी जिस तरह से भी तुमने उसे यहाँ से जो भी दुराचार तुमने किया है, तो इसका तुम्हें तो जवाब तो मिलना ही पड़ेगा और तुमने दंड किया है इसलिए उन्होंने उसे मारा है।
जी।
तुलसी ने इस तरह से कहा है, अनुज बधु भगनी सुत नारी, सुन सठ ये कन्या समचारी, इन्हीं कुदृष्टि बिलो कही जेही, ताही बधे कछु पाप न होई।
बहुत सुंदर।
आज समाज को इसकी आवश्यकता है कि कहीं पे कोई दुराचार हो रहा है, किसी युवती को, किसी महिला को कोई प्रताड़ित कर रहा है, कोई उसको छेड़ रहा है, तो आपका हमारा धर्म है उसको बचाने के, चाहे हमको उसका, उसको ऊपर सख्ती बरतनी पड़े, उसका प्रहार करना पड़े, करना चाहिए।
जी। जी। जी।
आज वो लुप्त हो रहा है और इसीलिए ये अत्याचार बढ़ते चले जा रहे हैं।
बिल्कुल।
जी, ये हमें, हमें रामायण शिक्षा देती है, हमें ये प्रसंग ये शिक्षा देता है।
जी।
भगवान स्वयं कह रहे हैं, ताहि बधे कछु पाप न होई।
जी।
ऐसे दुराचारी को मारने से, पीटने से कोई पाप नहीं लगता है।
जी, और ये कार्यक्रम भक्तिमय भी हो चुक चला है। धस्माना सर, मैं आपसे जानना चाहूँगा, उत्तराखंड के संदर्भ में अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो रामलीलाएं हैं, इस पर क्या कहेंगे आप, किस तरह से यहाँ पर रामलीला का मंचन किया जाता है?
जो हमारे उत्तराखंड में जो रामलीलाएं होती रही हैं तो वो ज़्यादा करके हमारी जो गायकी पे ज़्यादा संदर्भित रही हैं।
जी। जी।
और जो ये प्लेन्स में जो राम रामलीलाएं होती हैं, यहाँ पर संवाद भी होते हैं इसमें, है ना।
जी।
तो हमारी जो रामलीलाएं हैं उसमें जैसे चौपाइयाँ हैं, बैरतवील हैं, जितने भी और भी हैं उसमें छंद हैं, तो उसके माध्यम से, क्योंकि हमारे लोग संगीत के प्रेमी हैं, इसलिए उत्तराखंड के जो लोग संगीत प्रेमी हैं तो उनको संगीत बहुत अच्छा लगता है, है ना।
जी। जी।
तो इसलिए किसी ने सोच के ही ये किया होगा कि भाई पर्वतीय लोग हैं, यहाँ संगीत की मधुरता है, तो उन्होंने उसी माध्यम से उसे प्रस्तुत किया।
जी।
जैसे कि अब हमें सौभाग्य हमारा ये है कि मैं भी राम का रोल कर चुका हूँ, पांच बार मैंने राम का रोल किया अपने समय में, और हमारे ममगाई साहब ने भी नाटक भी किए, रामलीलाएं भी की, निर्देशन भी किया।
जी। जी।
तो हमारा ये सौभाग्य है, आजकल जैसे रामलीलाएं चल ही रही हैं आजकल, तो उस ज़माने में जैसे चौपाइयाँ ही होती थी, तो जैसे परशुराम का जो संवाद होता है उसमें श्री राम को पूछते हैं कि भाई किसने मेरे गुरु के धनुष को तोड़ा है, तो उसमें देखिए कितनी विनम्रता श्री राम ने दिखाई है कि नाथ शंभु धनु भंजनी हारा, आवो भी कोई एक दास तुम्हारा।
जी। जी। बहुत सुंदर। जी।
तो इतनी मधुरता, संगीत में मधुरता, धुन में मधुरता, तो इसे सुनकर कि लोग, तो मैं जब राम का अभिनय करता था तो खैर आज तो ज़माना बदल गया है, लेकिन उस ज़माने की बात कर रहा मतलब बीस पच्चीस तीस साल पहले की बात, तो उस समय लोगों की इतनी निष्ठा होती थी।
बहुत खूब। जी। जी।
मैं अभी संदर्भ सुना रहा था अपने भाई साहब को कि जब मैं प्रभु राम का उस पुरुषोत्तम राम का अभिनय करता था और उसकी कृपा है कि आज हम इस स्थान पर खड़े हैं कि मैं एक बहुत बड़े संगठन को चलाता हूँ।
जी। जी।
तो वो ही हमारी उस रामायण ने, उस राम के चरित्र ने हमें एक जीवन निर्माण का एक संदेश दिया है और उसी संदेश से हम लोग जो है, ये पूरे समाज के लिए एक संदेश है।
बिल्कुल, समाज को इससे प्रेरणा मिलती है।
हाँ, और इससे प्रेरणा मिलती है। इसलिए हमें रामलीलाओं का मंचन तो भले ही अब तो कम हो गया, पहले तो जगह जगह रामलीलाएं होती थी।
जी।
यहाँ पर हमारा उत्तराखंड में हमने ये भी देखा कि यहाँ क्षेत्रीय भाषा में भी रामलीला हुई है।
जी।
यहाँ पर गुणानंद पथिक हुआ करते थे, उन्होंने गढ़वाली भाषा में भी और गढ़वाली भाषा की बहुत लोकप्रिय धुनों को जोड़ करके उसमें गढ़वाली रामलीला नगर निगम देहरादून में करवाई, कई वर्षों तक चलती रही।
जी। जी।
आज दुर्भाग्य है कि वो रामलीला भी बंद हो गई है और रामलीला वैसे भी बहुत सारी बंद हो गई है।
जी।
तो हमें तो इन रामलीलाओं के मंचन को, चाहे सरकार हो चाहे हमारे संगठन हो, इन सबको हमें प्रयास करना चाहिए, क्योंकि ये प्रेरणा देते हैं, हमारे समाज को एक नई दिशा देते हैं।
जी। जी। ममगाई सर, मैं जानना चाहूँगा कि जिस तरह से दशहरा जो है असत्य पर सत्य की विजय है, बुराई पर अच्छाई की विजय है, तो इस पर क्या कहना चाहेंगे, क्या संदेश इससे मिलता है? इन पर्वों को मनाते हैं जब हम, इन त्योहारों को मनाते हैं, खासतौर से आज हम दशहरे के बारे में जब हम बातचीत कर रहे हैं।
देखिए, ये संदर्भ हमें प्रेरणा देते हैं और प्रेरणा क्या देते हैं कि अगर आप सत्य पे खड़े हैं, अटल हैं, तो अगर कोई दूसरा आपके विरुद्ध असत्य भाषण करके, असत्य बात करके, असत्य आरोप लगा के आपको लांछित करना चाहता है, वो नहीं विजय प्राप्त करेगा।
जी। जी। जी।
आप सत्य को फॉलो कीजिए, आप सत्य पे अड़े रहिए। ये ये हमारा ये दशहरा जो है, इस बात को कह के देखिए कितने कष्ट राम ने झेले होंगे।
जी।
वन को गए, राजगद्दी छोड़ी, हैं, चौदह वर्ष वनों में रहे, राक्षसों से लड़े, क्या खाया होगा, कैसे सोए होंगे, लेकिन अंत तो गत्व विजय जो है राम की भी, क्योंकि वो सत्य के मार्ग पर थे, वो वो जो है धर्म के मार्ग पर थे, है नहीं।
जी।
तो ये हमें दशहरा इस तरह की प्रेरणा देता है और हमें प्रयत्न ये करना चाहिए। देखिए, आज हमारी जो अगली पीढ़ी है, जो छोटे बच्चे हैं,
जी।
ये सिर्फ वीडियो गेम और टेली उसमें मोबाइल पे ही जुटे हुए हैं।
जी।
हमको अगर हम वो भी जुटे रहें, अगर उन पे भी इन संदर्भों को डाल सकें तो उन्हें कुछ वो मिलेगी।
जी।
बार बार कहते हैं ना, हिटलर ने कहा था ना कि एक झूठ को आप सौ बार बोलिए वो सच हो जाता है।
जी।
अगर आप किसी चीज़ को बार बार बोलेंगे, किसी चीज़ को बार बार कहेंगे, तो वो मस्तिष्क में जाने किस क्षण घुस जाए आपके।
जी।
तो हमें और और दुनिया जैसे अब अभी धस्माना जी ने कहा कि हमारी संस्थाओं को, हाँ, हमारे लोगों को इस तरह के आयोजनों में बढ़ चढ़ के भाग लेना चाहिए, चाहे वो सामाजिक संस्था हो, चाहे राजनीतिक क्षेत्र हो, चाहे कुछ भी हो।
जी।
दूसरे, इन कार्यक्रमों को परिष्कृत करने की आवश्यकता आ गई है।
जी।
देखिए, समय के साथ अगर आप नहीं चलेंगे तो आप पिछड़ जाएंगे। अगर आपने एक दृश्य रामलीला में लगा दिया और वो ख़त्म हो गया, चुपचाप सब बैठे हैं या मंच खाली और आधा घंटे के बाद दूसरा आ रहा है, तो अब ये नहीं झेल पाएंगे लोग बाग।
जी। जी।
अब तो स्पीडी हो गई है, तुरंत एक के बाद उनको परिष्कृत करने की ज़रूरत है।
जी।
उनकी, ठीक है, उनकी जो पौराणिक महत्व है या उनकी जो हमारी पारंपरिक धुनें हैं, उन धुनों को भी हम ब्यूटीफाई कर सकते हैं, उनको भी हम और अच्छा बना करके
जी। जी।
उनको संजोने की भी ज़रूरत है।
लोगों के साम-, सामने रख सकते हैं।
हाँ हाँ कुछ
और यहाँ तो देखिए, मैंने रामलीलाओं का बड़ा अध्ययन किया है, कुछ करवाई भी हैं।
जी।
हमारे पुराने लोगों ने रस के हिसाब से उस समय क्या भाव होगा एक्टर का, उसके हिसाब से धुन बनाई है, उस राग पे बनाई है।
जी।
भूपाली, बिलावल, खमाज और ये इनके भीम पलासी। और, और ये नहीं, राधे श्याम, राधे श्याम कथावाचक हुए हैं, उन्हें एक रामायण लिखी, उस रामायण का नाम राधे श्याम, तो राधे श्याम भी एक धुन हो गई।
जी।
राधे श्याम, बहरे तवील, चौपाई, दोहा, छंद, इवन की गज़ल।
जी।
You will wonder कि हमारी रामलीलाओं में गज़ल भी गाई जाती है साहब, है नहीं।
निश्चित रूप से हाँ।
मैं एक, एक, एक दो लाइनें सुनाना चाहूँगा कि कै, उसका कैकई का और दशरथ का प्रकरण चल रहा है।
जी, बिल्कुल। जी।
दशरथ कैकई अपने बचनों को मनवाना चाहती है, वो कोप भवन में दशरथ को कह रहे कि तुम झूठ बोलते, तुमने मेरे दो वचन जो दिए थे पूरे नहीं किए।
कूप भवन में।
तो ये अब देखिए, आज से नहीं, पता नहीं कब से ये गज़ल गाई जा रही है, हैं?
जी।
अब, अब दशरथ जी बोल रहे हैं, डुएट है ये, दशरथ बोलते हैं, फिर वो बोलते हैं, जवाब सेम सेम हो रहा है।
जी। जी।
हम नहीं बोले झूठ, बदल जाए चाहे मही सारी, हम नहीं बोले झूठ। पश्चिम दिशा से उदय हो भानु, पश्चिम दिशा से उदय हो भानु, भेद विहीन मही मैं जानू, तब हूँ मैं न हारी, हम नहीं बोले झूठ। अब क्या कही कह रहे, विनय सुनो महाराज, विनय सुनो महाराज, आप जीते मैं हारी, विनय सुनो महाराज।
जी। बहुत सुंदर। जी।
ये मैंने कि देखिए गज़ल का भी समावेश किया रामलीला में ताकि उबाऊ ना हो।
जी। और संगीत में इसको
अभी तो
और संगीत, और जब इसमें संगीत में
जी।
और बहुत मधुर मधुर संगीत मधुर संगीत के साथ में ना।
इंस्ट्रूमेंट्स बहुत मधुर, और हम तो संवाद बोलने वाले लोग हैं ना, इसको तो जो रामलीला के जो पात्र होते थे पहले, उनकी सबसे पहली आवश्यकता होती थी गायकी और आवाज़।
जी। जी बिल्कुल। जी।
पहले इतना माइक सिस्टम तो था नहीं यार, होगा भी तो एक माइक कहाँ तक पकड़ेगा, चार माइक भी लगा लीजिए आप कहाँ तक पकड़ेंगे।
जी बिल्कुल।
इसके पास जाएंगे तो तेज आवाज़ आएगी, इसके दूर जाएंगे तो कमज़ोर आवाज़ आएगी। तो वो नेज़ा में बोलने वाले लोग होते हैं, नेज़ा बोलते थे हमारे उस्ताद लोग, गुरु लोग, नेज़ा में बोलो।
जी।
नेज़ा माने बहुत ऊंची है, जैसे अब समोस परशुराम आ गया, अभी इन्होंने परशुराम आ गया तो परशुराम को उन्होंने क्या, चौपाई वही है, चौपाई वही है रामचरितमानस की, लेकिन गाने का ढंग और आवाज के, आवाज का उठान उस कैरेक्टर को स्टैब्लिश कर रहा है।
जी। जी। जी।
जैसे शंभु सरसन शंभु सरासन अति प्रिय मोरा,
कह जड़
कहो जड़ जनक धनुष के न तोरा।
धनुष के
जी।
तो शंभु वहां, वहां खींचना,
जी। और भावों की अभिव्यक्ति इसमें इन जी।
भावों की अभिव्यक्ति, मूड, चौपाई का मूड क्या है और किसको कैसे गाऊं मैं और किस रेंज में गाऊं, गायकी का रेंज भी तय है।
जी। जी।
लेकिन राम अगर इस रेंज में गाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा, वो तुरंत जो है पोलाइट, तो कॉन्ट्रा, कॉन्ट्रास्ट बन रहा है, तो बड़ा आकर्षक
जी बिल्कुल। जी।
नहीं,
बन जाता है।
आकर्षक बन
इसमें गुरु के प्रति भी निष्ठा दिखाई गई है ना इसमें कि मैं शंभु, मेरे जो गुरु हैं उनके धनुष को
हाँ
जी।
किसने तोड़ा, इतना क्रोधित हो गए हो,
जी,
जी।
है ना। तो ये तो
धस्माना सर, मैं जानना चाहूँगा कि जैसे कि अभी हमने पौराणिक कथाओं की कि वहाँ पर किस तरह से पहले के टाइम पे रामायण का जब मंचन किया जाता था और आज के समय में जो चीज़ें एक मॉडर्न युग आज है, एक डिजिटल युग है, क्या आप समझते हैं कि जो मैसेज हमारे पहले के लोग जो देना चाहते थे, जो आज की पीढ़ी है वहाँ तक ये मैसेज पहुँचा है, रामायण की जो चीज़ें हैं, उनकी जो बातें हैं?
आ, निश्चित रूप से जिस समय रामानंद सागर जी की हमारी रामायण चली थी, तो उस समय हम ये देखते थे कि पूरा हिंदुस्तान मेरे ख्याल से कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं था कि लोग सड़क भी सूनी हो जाती थी।
जी बिल्कुल। जी।
तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारी उस रामायण के अंदर कोई शक्ति तो है कि उसने लोगों को बांधा, उसने लोगों को अपनी संस्कृति समझाने का मौका दिया।
जी। जी। जी।
और ये बात नहीं कि कोई ना कोई चीज़ जब कोई अच्छी चीज़ बनती है तो निश्चित रूप से कुछ ना कुछ लोग तो उसका लाभ लेते हैं या उनके जीवन में उसे उतारने की कोशिश करते हैं।
जी।
जो पहले रामलीलाएं हुआ करती थी उसमें उतना वैभव नहीं होता था, आज की रामलीलाओं में वैभव बढ़ गया है।
जी।
लेकिन जो मधुरता और जो स्नेह और जो उदारता या जो भी हमें कहें कि जो भाव उस समय बनता था लोगों को उस रामलीला देखने का, वो अभी आप रामलीला करवा दीजिए उसमें वो भाव नहीं होगा।
जी।
हमने देखा है लोग जो है जब रामलीलाएं होती थी लोग दिन में से ही चद्दर लगा करके बैठना, राम रामलीला के मंडप में बैठना शुरू कर देते थे।
जी।
दो दो बजे बजे से वो अपना आसन लगा देते थे। तो उस समय में अब में तो खैर बहुत फ़र्क है, लेकिन फिर भी निश्चित रूप से हमें ये प्रयास करने चाहिए कि समाज को जिससे प्रेरणा मिले, चाहे कोई भी क्षेत्र हो उसमें हमें वो कार्य अवश्य करने चाहिए।
जी। जी।
ममगाई सर, रामायण ये जो दशहरे का पर्व होता है, इस पर रामलीलाओं का जो मंचन किया जाता है, तो इन मंचनों के द्वारा क्या संदेश समाज में जाता है? हम लगातार इस कार्यक्रम में इन बातों को, हम इन बातों का जिक्र कर रहे हैं, तो क्या मैसेज आपको लगता है कि आज नई पीढ़ी को लेने की ज़रूरत है उस मैसेज को?
हाँ, नई पीढ़ी को हमें संदेश तो वही है लेकिन उन संदेशों को हम नई पीढ़ी तक कैसे पहुंचाएं?
जी, जी,
क्योंकि अब चौपाई सुनने के लिए बहुत देर तक वो बैठने वाले नहीं हैं। टाइम का बड़ा वो हो गया। बच्चों को देखिए ना कि स्कूल जाएंगे, स्कूल से आएंगे, फिर उसके बाद खाना वाना खा के फिर ट्यूशन पढ़ने जाएंगे, शाम तक उनकी दिनचर्या इतनी बंध गई है। और जो थोड़ी बहुत उनको टाइम मिलता है तो अपना मोबाइल उठा के उसमें अपने गेम या कोई और चीज़ देखने। अब हमें इन्हीं चीज़ों को, मैंने कहा नहीं, परिष्कृत करके ऐसा सुंदर बना करके उनके सामने प्रस्तुत करना होगा कि वो इनको पहले तो देखें, देखने के बाद तब ग्रहण करेंगे ना। जब बार बार देखेंगे, इनको देखेंगे, इनमें आकर्षण होगा तब देखेंगे। तो हमें इनको आकर्षक ढंग से बनाना चाहिए।
जी।
और इसमें आपका ये जो हमारा डिजिटल मीडिया है, ये ये ज़्यादा कोऑपरेट कर सकता है, ये ज़्यादा काम कर सकता है मंचों के बजाय, क्योंकि मंच में जाने का समय भी नहीं है और लोग जाते हैं, अपने बच्चों को ले जाते हैं।
जी। जी। जी।
किस तरह हमें दो तीन मैसेज मिले देहरादून में कि हम चाहते हैं कि बच्चे हमारे आएँ और वो भी देखें, हम किसी इस तरह के प्रोग्राम में आए। लेकिन कहा ठीक है, इसमें प्रयत्न करेंगे कि हॉल के भीतर जैसे हम थिएटर करते हैं, ड्रामा करते हैं, उस तरह से कुछ हो जाए। अब वो तो बड़ा लंबा काम है, एक्सपेंसिव काम है, फिर क्वालिटी बनानी होगी। तो अगर एक दिन का हम नाटक करते हैं तो उस नाटक में दो महीने ढाई महीने का हम अभ्यास करवाते हैं, तब जाके वो नाटक तैयार होता है। अब दस दिन का आपको रामलीला कराना हो तो साल भर चाहिए।
जी।
साल भर वो आदमी वहाँ रहे जो एक्टिंग कर रहा है, जिसने उसमें पार्टिसिपेट करना है, और फिर उसका उसकी लगन रहे।
जी।
तो ये हमें ये प्रयत्न करना होगा, परिष्कृत करना। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये डिजिटल फॉर्मेट हमारा जो सोशल मीडिया जो है, ये इसमें ज़्यादा हमको हेल्प कर सकता है। इन्हीं
सर, जैसे कि मैसूर के दशहरे की हम बात करें या बनारस की जो रामलीला है वो काफ़ी प्रसिद्ध है।
हाँ।
उत्तराखंड के संदर्भ में अगर हम बात करें तो हम क्या कुछ ऐसा नया करें जो हम भी इस तरह से यहाँ की रामलीला को प्रसिद्ध बना पाएँ और एक नया रूप प्रदान कर सकें?
बिल्कुल, देखिए मैंने ये देखा है कि दिल्ली में कुछ रामलीलाएं ऐसी हो रही हैं कि रामलीला तो एक उनका आने का एक वो है, बहाना है कि हमें रामलीला देखनी है, और कुछ बैठे भी रहते हैं, पर उसके इर्द गिर्द मेला टाइप का लगा हुआ है, कहीं झूला लगा हुआ है, कहीं बच्चों का खेलने का कुछ लगा हुआ है, कहीं कुछ, किसी ना कोई बहाना, कोई ऐसी चीज़ है कि जो जा रही। अब हमारे यहाँ क्या है ना कि हमारे अगर रामलीला देखने जानी तो आपको चाय पीने की इच्छा हो रही तो चाय भी नहीं मिलेगी, कुछ भी नहीं है वहाँ पे।
जी।
तो कुछ आकर्षण बच्चों के लिए भी हो, कुछ आकर्षण दूसरे लोगों के लिए भी हो, और बाकी वो तो एक मंच है, मंच के सामने सब बैठे हैं, देख रहे हैं, फिर थोड़ी देर देखा कि भाई अब हमने प्रकरण देख लिया, अब कहानी सब जानते हैं, सिर्फ देखना है कि कलाकार ने उस कहानी को कितने बेहतरीन तरीके से परफॉर्म किया है कि लोग बंधे हुए हैं है नहीं।
जी। जी,
और अगर नहीं बांध पा रहा है तो कम से कम बगल में जाके चाय तो पी लेगा, अपने बच्चों के लिए वो झूला तो झुलवा लेगा।
जी।
ये करके ये हमें चाहिए उत्तराखंड में। ऐसे अगर हम कर सकें, बड़े बड़े शहरों में, गाँव की रामलीलाओं में तो नहीं हो सकता है, और गाँव में तो वैसे ही लोग बड़े उत्साही रहते हैं, वैसे ही बैठ जाते हैं, चाहे कुछ भी हो रहा है वो होना है,
जी। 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 धस्माना सर, दशहरे पर जो है ये रावण दहन किया जाता है और शस्त्रों की पूजा होती है, तो इसका क्या महत्व है ये आप बताएं।
नहीं, इसका महत्व ये है कि रावण का दहन तो ये है कि जैसे हमने कहा कि
और शाम के समय क्यों होता है ये?
असत्य पर सत्य की विजय जैसे हम बोल रहे हैं ना, तो वो तो एक तो धार्मिक वो भी है, पहलू है ही, और जिस तरह से रावण के चरित्र को चरितार्थ किया गया रामायण के अंदर भी, जबकि रावण ये नहीं है कि रावण बहुत विद्वान आदमी था, है ना, लेकिन एक विद्वान के साथ साथ वो अहंकारी भी था, और उस अहंकार को, उस घमंड को खत्म करने के लिए श्री राम ने उनका वध किया, ठीक है ना।
जी जी जी। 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 जी।
तो ये सारी चीज़ें ये सीख हैं एक उसके लिए कि कोई भी यदि उदंड है, कोई भी इस तरह का बुरे कर्म करने वाला व्यक्ति है तो उसका अंत यही होता है, इसलिए जो रावण का दहन किया जाता है, है ना।
जी।
और दूसरी बात आपने जो कही शस्त्रों की पूजा है, तो शस्त्रों की और शास्त्र की, शास्त्र पहले तो शास्त्र से काम करना चाहिए, वैसे भी शास्त्रों के हिसाब से काम करना चाहिए, लेकिन जब कोई नहीं मानता है तो उसके साथ में शस्त्र का प्रयोग भी होना बहुत नितांत
शस्त्रों की जो पूजा है,
ज़रूरी है।
जी जी।
जरूरी है। इसलिए शस्त्रों की भी पूजा इसलिए की जाती है कि वो हमारे को संकटों से बचाते हैं, तो वो भी हमारे जीवन का एक अंग है, तो उनकी पूजा होना भी श्रेष्ठ है, वो भी तो उनकी पूजा होना भी बहुत जरूरी है।
जी। जी। इसी पर मैं ममगाई सर की प्रतिक्रिया चाहूँगा कि जो रावण दहन है वो शाम के समय क्यों होता है, और जो जिस तरह से अभी धस्माना सर ने भी बात की शस्त्रों की पूजा पर, इस पर आप क्या कहेंगे सर?
जी, ऐसा है कि बहुत से शहरों में, जैसे बनारस है, बनारस में तो सुबह से ही जो है शुरू हो जाता आयोजन, और वो जलूस निकलता है, शोभा यात्रा, और वो शोभा यात्रा तीन निकलती है वहाँ पे।
जी। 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 जी।
एक तो नकट वहाँ की, जिस दिन शूर्पणखा की नाक कटती है, रात भर निकलती है वो शोभा यात्रा, इतनी लंबी होती है, और उसमें कुछ ऐसा सिस्टमेटिक नहीं है कि वो होना चाहिए, आप अपना कर्तव्य भी दिखा सकते हैं।
जी। जी। जी।
आप जैसे ठेले पे लेटे हुए हैं और साइकिल आपने दांतों पे रखी हुई है और चला जा रहा है आदमी, ये ये चेत चेतगंज की नक कटैया बोलते हैं उसको, तो बहुत पशु।
जी।
इसी तरह सुबह से राम रामलीला के जुलूस निकलने शुरू हो जाते हैं, बानर भी जा रहे हैं, राजे भी जा रहे हैं, घोड़े पे भी बैठे हुए हैं।
जी।
इतना समय उनको हो जाता है कि वो उस स्थल तक जहाँ पे उनको पुतला बना हुआ है रावण का, जिसको फूकना शाम का वक्त हो जाता है।
जी।
फिर सभी लोग शाम के वक्त इकट्ठे हो जाते हैं। सुबह अब दशहरे का अपना पूजन वूजन किया, शस्त्र पूजा की, जो कुछ भी कार्यक्रम है घर पे अगर उन्होंने हरियाली डाल रखी है उसका जो है पंडित से वो करवाया, और शाम का वक्त उनका फ्री हो जाता है, तो सभी उसमें पार्टिसिपेट कर लेते हैं।
जी।
फिर रामलीला भी शाम को होती थी, तो इस तरह से वो शाम का वक्त जो है उसका चुना हुआ है।
जी।
नहीं, संध्या काल में शायद ये भी हो सकता है कि जैसे अब उसमें जैसे आपके बमों का इस्तेमाल होता है, उसमें फुलझड़ियाँ होती, मतलब है ना, तो
अच्छा हाँ हाँ
जी।
उसकी लाइटिंग की, तो लाइटिंग को देखने में भी एक लोगों का एक उत्साह
लाइटिंग।
प्रकाशमान हो जाता है।
प्रकाशमान हो जाता है।
जी।
और दूसरा उसमें एक उत्साह बच्चों के लिए भी ये होता है कि हाँ लंका दहन हो रहा है, पता चलो लंका जल रही है।
जी।
तो दिन में हम दिन के दोपहर में भी हम उसे दिखाते हैं तो वो जो जो उसका प्रकाश है, जो अग्नि का प्रकाश है, वो दिखेगा नहीं। रात को उसकी लालिमा, उसका भव्यता और बढ़ जाती है।
हम्म हम्म
जी।
तो इसलिए भी शायद इससे रात्रि के वक्त किया जाता है।
ये भी है, बिल्कुल ये भी
और रात्रि में भी नहीं करते, बल्कि संध्या काल में करते हैं इसे।
शाम का वक्त, संध्या का।
संध्या काल में। जी।
और उस समय भीड़ भाड़ भी ठीक रहती है, लोग भी रहते हैं, तो लोग देखने के लिए जाते हैं, तो बच्चों के लिए भी एक उत्साह हो जाता है उसमें,
हम्म
जी।
तो इसलिए भी शायद इसका वो करते हैं लोग।
सर, दशहरे से पूर्व देवी की पूजा की जाती है, शक्ति की पूजा की जाती है और इस विषय पर हम आपसे ज़्यादा जानना चाहेंगे कि देवी की पूजा होती है, नवरात्र होते हैं, शारदीय नवरात्र चलते हैं, शरदीय नवरात्र चलते हैं और दशहरा उसके बाद आता है।
हम्म हाँ हम्म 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 हाँ देखिए, हमारे, हमारा जो ये UTTARAKHAND है, ये तो विभिन्न क्षेत्र से आए हुए लोगों की के बसने से बना हुआ है।
जी। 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 जी बिल्कुल।
बंगाल से आए, उन्होंने जो है शस्त्र पूजा देवी का प्रारंभ कर दिया। दक्षिण भारत से आए, उन्होंने नागरजा नरसिंह की पूजा करनी शुरू कर दी।
जी।
शिव को, वो तो शैव लोग ज़्यादा हुआ करते थे, द्रविड़ लोग। ऐसे मध्य प्रदेश से आए, तो हमारा मिला जुला समाज बन गया।
जी।
हम देवी की पूजा शरद नवरात्र में देवी की पूजा संभवतः मेरा अपना वो है कि हमारे बंगाल से आए हुए लोग जो हैं उन्होंने किया, फिर नातेदारी रिश्तेदारी हुई और फिर वो एक दूसरे ने उनको, उनके त्योहारों को, उनके अनुष्ठानों को ग्रहण करना शुरू किया और एक वो परंपरा है।
जी। जी।
ये हमारा जो UTTARAKHAND क्षेत्र है, इसमें श्री यंत्र का बड़ा महत्व है।
जी।
श्री यंत्र बोलते हैं देवी के, देवी को प्रसन्न करने वाला यंत्र, और उस यंत्र के, के पूजन का जो अनुष्ठान है वो शरद नवरात्र में ही प्रारंभ होता है।
जी। जी। जी।
बाकी वो मूर्ति नहीं होती वहाँ। अब काली मठ में जाएंगे आप तो मूर्ति नहीं होगी वहाँ, वहाँ श्री यंत्र जो है नीचे दबा हुआ रहता है, ऊपर से सिर्फ एक उनका सिंबल है कि यहाँ पे श्री यंत्र है, वहाँ पे कोई पैर ना रखे, गंदे पैरों से न जाए, ये न जाए, वहीं पे पूजा होती है।
जी। जी।
तो ये जो देवी का पूजन है, शक्ति स्वरूपा देवी है, शक्ति देवी ही से मिलेगी, क्योंकि महिषासुर मर्दनी हरि जितने भी देवी भागवत में बहुत लंबा चौड़ा वो पराक्रम है इसका।
जी। जी।
तो नवरात्र में दो नवरात्र आते हैं, एक चैत्र के नवरात्र आते हैं और एक शारदीय नवरात्र आते हैं।
जी। जी।
दोनों नवरात्रों में देवी की पूजा होती है।
जी।
अब देवी के विभिन्न स्वरूपों की पूजा होती है, नौ दिन में नौ दुर्गाओं उसके रूप में,
तो इस विभिन्न स्वरूपों दस, दस, दस विद्याएं मानी गई है ना, उन दस
जी।
हाँ उस रूप में पूजा की जाती है
विद्याओं।
जी।
देवी की।
बहुत सुंदर सर। आज हमने इस विषय पर, दशहरे के महत्व पर और असत्य पर सत्य की विजय, इस विषय पर बातचीत की। आप हमारे साथ शामिल हुए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
जी।
तो दर्शकों, ये था आज का हमारा कार्यक्रम जिसमें आज हमने दशहरे पर बातचीत की, इसके महत्व पर बातचीत की। हमें आशा है कि आपको हमारा ये कार्यक्रम ज़रूर पसंद आया होगा। इसी के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात कार्यक्रम के अगले अंक में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।